नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। एक और बिग अपडेट राजस्थान के बेरोजगार युवाओं के लिए। लगातार हम हर भर्ती का अपडेट आप तक पहुंचाते रहे हैं, तो एक और भर्ती के लिए खुशखबरी आ चुकी है। कभी भी भर्ती विज्ञापन को जारी किया जा सकता है। सब कुछ तय हो चुका है, कुल पद, उसके लिए परीक्षा का जो पैटर्न है, कौन सी भर्ती एजेंसी होगी, सब कुछ बता दिया गया है आज। और अब ये नोटिफिकेशन आप लोगों को बहुत जल्द देखने को मिलेगा। तो राजस्थान में लगातार हर विभाग में भर्ती आने वाली हैं। चिकित्सा में आ ही चुकी हैं बीस हज़ार से ज़्यादा। अन्य जो डिपार्टमेंट्स हैं उनमें भी आने वाली हैं। बहुत जल्द आरपीएससी, कर्मचारी चयन बोर्ड और भी भर्तियों के विज्ञप्ति जारी करेगा। राजस्थान पुलिस का भी नोटिफिकेशन आने वाला है, उसमें पहले फिजिकल इस बार होने जा रहा है। तो अब इस वीडियो में जो नई भर्ती की जानकारी लेकर के आए हैं वो पूरा अपडेट आप लोग देखिएगा और आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। राजस्थान आवासन मंडल, ठीक है, यानी कि राजस्थान हाउसिंग बोर्ड में 311 पदों पर भर्ती होगी और भारत सरकार की संस्था सी डैक कराएगी भर्ती परीक्षा। सी डैक आपने इस नाम सुना होगा, सी डैक भारत सरकार की संस्था है और इसके द्वारा ये भर्तियां की जाएंगी। पूर्ण पारदर्शी तरीके से होंगी भर्ती, विस्तृत विज्ञप्ति जल्द समाचार पत्रों में होगी प्रकाशित। ये खबर है सूचना और जनसंपर्क विभाग राजस्थान के अर्थात डीआईपीआर पर ये सूचना अपडेट की गई है। और यहाँ पर देख सकते हैं, प्रदेश के युवाओं के लिए राजस्थान आवासन मंडल ने बड़ी खुशखबरी दी है। मंडल विभिन्न संवर्गों के 311 पदों पर भर्ती यहाँ पर निकालने जा रहा है। यह परीक्षा भारत की अर्ध सरकारी software company centre for development of advance computing C DAC करवाएगी। सी डैक नेवी और एयरफोर्स की परीक्षाओं के लिए संचालन के लिए जानी जाती है, यानी कि जो भर्ती एजेंसी है वो क्या है, सी डैक। और भर्ती किस में निकलेगी, राजस्थान आवासन मंडल में, हाउसिंग बोर्ड में। अब यहाँ पर जो आयुक्त हैं, आवासन आयुक्त पवन अरोड़ा ने बताया कि मंडल में कई सालों बाद, दशकों बाद इतनी बड़ी भर्ती का आयोजन किया जा रहा है और इसके लिए जिस तरह मंडल ने भवन निर्माण सहित अन्य क्षेत्रों में कीर्तिमान स्थापित किए हैं, उसी तरीके से ये पारदर्शी तरीके से भर्तियां की जाएंगी। अब इसके लिए इन्होंने बताया है कि तीन घंटे में जो परीक्षा का पैटर्न है वो बता रहे हैं कि डेढ़ डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे और तीन घंटे की टाइमिंग मिलेगी, नेगेटिव मार्किंग भी होगी। और इन्होंने बताया कि तीन घंटे में होने वाली ऑनलाइन परीक्षा में 150 प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें 60 सामान्य ज्ञान के और 90 जो प्रश्न है परीक्षा विषय से जुड़ी तकनीकी जानकारी भी होंगे। यानी कि हाउसिंग बोर्ड से, अब हाउसिंग बोर्ड से मतलब ये है जो सरकारी आवास बनाए जाते हैं या सरकारी जो स्कीम आती है उनके तहत प्लॉट वगैरह काट के उनको बनाया जाता है, या फिर उनको विशेष रूप से जो निम्न आय वर्ग के लोग हैं, बीपीएल लोग, उनको अलॉटेड किया जाता है, तो उसको कहते हैं हाउसिंग बोर्ड। भवन निर्माण से रिलेटेड जो सरकारी काम है वो हाउसिंग बोर्ड के अंतर्गत आता है। तो ये साठ सवाल तो जीके के आएंगे इसमें और नब्बे जो सवाल हैं विशेष तकनीकी से, यानी कि जिस तरीके का जो पद है, मान लीजिए इसमें इंजीनियर चाहिए सिविल के, तो उस सिविल इंजीनियरिंग से जुड़े हुए टेक्निकल जो क्वेश्चन है उनकी संख्या यहाँ पर नब्बे होगी। उन्होंने बताया कि प्रत्येक प्रश्न तीन अंकों का होगा, सभी मल्टीपल चॉइस के होंगे, नेगेटिव मार्किंग भी होंगी। पात्रता और सिलेबस राजस्थान कर्मचारी चयन के बोर्ड के अनुसार ही निर्धारित किया गया है और ग्यारह शहरों में लगभग सौ सेंटर्स पर ऑनलाइन परीक्षा की जाएगी। ठीक है, सब कुछ तय कर दिया गया है। तीन घंटे मिलेंगे और डेढ़ सौ सवाल होंगे। ठीक है, तीन घंटे में डेढ़ सौ सवाल होंगे, काफ़ी टाइमिंग दे रहे हैं। और ये जो डेढ़ सौ सवाल हैं इसमें साठ जीके के, नब्बे टेक्निकल के, ग्यारह जिलों में आपके सेंटर्स आएंगे, ग्यारह शहरों में, और सौ सेंटर्स होंगे। ग्यारह जिलों में, ग्यारह शहरों में सौ सेंटर्स होंगे जिन पर ये ऑनलाइन परीक्षा की जाएगी। और सी डैक कंपनीज की एजेंसी। अब पद देख लीजिए, तिरपन राजपत्रित पद हैं, गजिटेड पोस्ट हैं, और दो सौ अट्ठावन अराजपत्रित है, नॉन गजिटेड पोस्ट है। प्रोग्रामर का एक पद आएगा, परियोजना अभियंता सिविल के आएंगे अड़तालीस और नगर नियोजन सहायक या वास्तुविद सहायक के चार पद आएंगे, इनके लिए आरपीएससी। ये जो आप लोगों के तिरेपन पद हैं इनके लिए आरपीएससी। उनचास, अड़तालीस और एक, उनचास और चार, तिरपन, तो तिरपन पद आरपीएससी के द्वारा निकाले जाएंगे, राजस्थान लोक सेवा आयोग। इसके बाद कंप्यूटर ऑपरेटर सहायक प्रोग्रामर एल टेन, यानी कि लेवल दिया गया है, पेमेंट लेवल, ठीक है। डाटा एंट्री ऑपरेटर सूचना सहायक, परियोजना अभियंता कनिष्ठ सिविल के सौ पद, यानी कि सिविल इंजीनियरिंग जेएन के आएंगे सौ पद। कितने आएंगे? जेएन के सौ पद। और जो सिलेबस है जेएन का या सूचना सहायक का या फिर ड्राफ्ट्समैन वगैरह का, ये आप लोगों का जो कर्मचारी चयन बोर्ड जैसे जेएन की भर्ती लेता वो ही सिलेबस रहेगा जेएन में। सिविल के सौ पद आएंगे, विद्युत के ग्यारह पद आएंगे, इसका भी सिलेबस राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने जो दे रखा वही रहेगा। वरिष्ठ प्रारूपकार यानी कि सीनियर ड्राफ्ट्समैन के चार पद होंगे और कनिष्ठ प्रारूपकार इसके होंगे दस पद होंगे और विधि सहायक कनिष्ठ विधि अधिकारी के नौ पद होंगे। ठीक है, जिस तरीके से अब निकाली गई है जूनियर लीगल ऑफिसर इस टाइप का कनिष्ठ विधि अधिकारी जो आरपीएससी निकाली इस तरीके से। कनिष्ठ लेखाकार के पचास पद होंगे। ठीक है, देखिए जूनियर अकाउंटेंट के और कनिष्ठ सहायक एलडीसी के पचास होंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पर भर्तियाँ निकलने जा रही हैं एलडीसी की, लेखाकार की, ड्राफ्ट्समैन की, सीनियर ड्राफ्ट्समैन की और सिविल इंजीनियरिंग की, डाटा एंट्री ऑपरेटर की और आप लोगों की कंप्यूटर ऑपरेटर की। ठीक है, इनके पदों की भर्ती ये निकाली जाएगी। और कर्मचारी चयन बोर्ड और एमएनआईटी की असमर्थता के बाद सी डैक को मौका। तो सबसे पहले इन्होंने हायर की थी एजेंसी कर्मचारी चयन बोर्ड, एमएनआईटी, दोनों ने मना कर दिया। तो उसके बाद इन्होंने पकड़ा किसको? सी डैक को।
सीडैक भारत सरकार की कंपनी है जो इसके द्वारा ये भर्ती की जाएगी और नेवी और और एयरफोर्स से जुड़ी हुई जो भर्तियां हैं ये सीडैक कंपनी कराती है, ठीक है। और इन्होंने इस सीडैक के बारे में लिखा है कहाँ कहाँ के क्या कराते हैं और सात वर्षों में सीडैक ने जो जो भर्तियाँ करें उनके बारे में इन्होंने बताया है कि पाँच वर्षों में पचास परीक्षाएं आजकल सत्तर लाख अभ्यर्थियों की परीक्षा सीडैक कंपनी के द्वारा ली गई है और सीडैक पर कोई भी विवाद नहीं है। तो ये है सीडैक कंपनी होगी, तीन सौ ग्यारह पद होंगे जिसमें से तिरपन जो पद हैं वो आरपीएससी निकालेगा, बाकी जो पद हैं सीडैक कंपनी निकालेगी, ठीक है, सीडैक कंपनी निकालेगी और ये भर्ती बहुत जल्द आएगी। अब आप लोगों के लिए मैं योग्यता बता देता हूँ उसमें से जो मुझे ध्यान है, ठीक है। देखिए कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए कंप्यूटर से रिलेटेड आप लोगों की होगी, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए कंप्यूटर से रिलेटेड आप लोगों के पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। रही बात परियोजना अभियंता, सिविल इंजीनियरिंग, पॉलिटेक्निक या बीटेक सिविल इंजीनियरिंग से तो लगा सकते हैं। विद्युत में इलेक्ट्रिकल से बीटेक पॉलिटेक हो तो लगा सकते हैं। ड्राफ्ट्समैन के लिए एक कोर्स होता है ड्राफ्ट्समैन, वो आपको वो ज़रूरी होगा, ठीक है। विधि सहायक के लिए आप लोगों को चाहिए एलएलबी चाहिए, ग्रेजुएट चाहिए। लेखाकार के लिए बीकॉम वगैरह ये चाहिए। और कनिष्ठ जो सहायक है इसके लिए अभी ध्यान नहीं है क्योंकि इसमें ट्वेल्थ भी दे सकते हैं, ग्रेजुएशन भी, जहाँ तक मेरा मानना है इसमें ग्रेजुएशन दिया जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं आप सभी के लिए। इसमें ग्रेजुएशन कनिष्ठ सहायक के लिए लेखाकार में बीकॉम वगैरह दिया जा सकता है। और बाकी ये जो हैं प्रारूपकार, इनके लिए ड्राफ्ट्समैन इनको बोलते हैं, तो इनके लिए पर्टिकुलर योग्यता चाहिए होती है। बाकी आप लोगों के सामने है सिविल इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से बीटेक पॉलिटेक हैं तो भर सकते हैं, ठीक है। तो कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए कंप्यूटर का डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए और इसी तरीके से डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए सूचना सहायक एक तरीके से है, ठीक है। तो ये जानकारी आप सभी के लिए बहुत जल्द विज्ञप्ति आ जाएगी, मतलब विज्ञप्ति समझ लिए नेक्स्ट वीक में आ जाएगी। कब आ जाएगी? नेक्स्ट वीक में आ जाएगी पक्का। और इसकी परीक्षा भी बहुत जल्द हो जाएगी, ठीक है साथियों। तो ये जानकारी थी आप सभी के लिए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये जानकारी आप हमारे टेलीग्राम जो चैनल है उस पर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।